नमस्कार विद्यार्थियों, खान ग्लोबल स्टडी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मैं बलवीर सिंह आपका स्वागत करता हूं। कैसे हो, कैसे आप लोगों की तैयारी चल रही है? उम्मीद करता हूं आप अपने घर पर बैठकर बड़े मजे से खान ग्लोबल स्टडी के साथ अपने सपने को साकार कर रहे होंगे। तो प्यारों चलिए चलते हैं और बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। राधे राधे, कैसे हैं सब लोग? राधे राधे, जय हिंद। कौन कौन क्लास में आ चुका है जल्दी से एक बार अपनी अटेंडेंस दर्ज करवा दीजिए। कौन कौन क्लास में उपस्थित हो चुका है, फटाफट फटाफट आ जाइए, फिर हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। जय किशन आ गया है, कविता आ गई है, अंकित आ गया है, महेंद्र, सोनम, सबका खूब खूब स्वागत, खूब खूब अभिनंदन। मिर्ची बड़ा काजू कतली, स्वागत है आपका। महेंद्र कटे हो रहे थे आज सुबह। नीलम कोहली, नीलम स्वागत है। तो प्यारों चलिए आज हम लोग क्लास के अंदर बात करेंगे और आज चलेंगे अजमेर के दो प्रमुख दुर्गों के बारे में हम लोग चर्चा करने के लिए। तो अजमेर के जो प्रमुख प्रमुख किले हैं उन किलों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, उन किलों के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे, ठीक है। तो प्यारों चलिए, आज मेला गया था सर, की जगह की रे मेला में अननोन पर्सन भी आ गया। तो एक बार जल्दी से आ जाओ और अपनी क्लास को शेयर कर दो, फिर अपने अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो प्यारो अजमेर के किले के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। ये रहा तुम्हारे सामने अजमेर का किला। अजमेर के इस किले को क्या कहा जाता है, अजमेर के इस किले का नाम क्या है? तो आज सबसे पहले हम लोग बात करेंगे तारागढ़ दुर्ग। और तारागढ़ दुर्ग कहाँ है? तो ये तारागढ़ का किला स्थित है अजमेर के अंदर, अजमेर के अंदर। प्यारो याद रखना यहां पर एक बात को, सबसे पहले तो इस तारागढ़ के किले को और किस किस नाम से जाना जाता है और किन किन नामों से इसको जाना जाता है, जल्दी से बताओ। तारागढ़ के किले को क्या क्या कहा जाता है? तो प्यारो हम लोग बात करें तारागढ़ के किले के बारे में, तो इस किले को क्या कहा जाता है, इस किले के अन्य नाम क्या है? सबसे पहले तो हम बात करेंगे इस किले के जो अन्य नाम है उन अन्य नामों के बारे में। तो सबसे पहले इसको कहा जाता है अजय मेरुगढ़, क्योंकि अजय पाल के द्वारा इस किले का निर्माण किया गया था, इसको कहा जाता है अजय मेरुगढ़ नंबर एक। उसके बाद में राजस्थान के एकदम सेंटर में है अजमेर, इसलिए इसको कहा जाता है राजस्थान का हृदय। इसलिए इसको क्या कहा जाता है? इसलिए इसको कहा जाता है राजस्थान का हृदय। इसके अलावा हम लोग बात करें तो इसको कहा जाता है राजपूताना की कुंजी। क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है राजपुताना की कुंजी, राजपुताना की कुंजी के नाम से भी जाना जाता है। अरावली पर्वतमाला पर स्थित है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? इसलिए इसको कहा जाता है अरावली का अरमान, अरावली का अरमान भी कहा जाता है। इसको और क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है गढ़ बीठली। इसको और क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है गढ़ बीठली। ये तो हो गए सारे के सारे नाम इसके। अब प्यारों इसके नाम हमने कहा आपको कि हमारे यहां पर तो इन अंग्रेजों को तो लाना ही नहीं चाहिए। अंग्रेज आते हैं और अंग्रेज आकर क्या करते हैं? कबाड़ा करते हैं और कुछ ना कुछ इन किलों को देकर नाम दे जाते हैं, आपके लिए परेशानी कर जाते हैं। तो प्यारों हम लोग बात करें इस तारागढ़ के किले को दो अंग्रेजों के द्वारा क्या क्या नाम दिया जा रहा है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बिशप हैबर के बारे में। तारागढ़ दुर्ग को, तारागढ़ दुर्ग को, दुर्ग को नाम दिया जा रहा है किसके द्वारा? बिशप हैबर के द्वारा। तो बिशप हैबर ने कहा, और बिशप हैबर ने क्या कहा इस किले को देखकर? तो बिशप हैबर ने कहा ये तो क्या है, ये तो राजस्थान का जिब्राल्टर है। नाम क्या दे दिया इसको? इसको कह दिए राजस्थान का जिब्राल्टर है। लेकिन प्यारो हम लोग बात करें हमारे भारत के गवर्नर जनरल के बारे में, और वही गवर्नर जनरल जिसने सती प्रथा पर रोक लगाई है, सती प्रथा को प्रतिबंध किया है, और वो गवर्नर जनरल कौन है? तो हम लोग बात करें भारतीय गवर्नर जनरल, भारतीय या भारत का गवर्नर जनरल, और भारत के गवर्नर जनरल का नाम क्या है? भारत का गवर्नर जनरल, और इसका नाम मिलता हमको लॉर्ड विलियम बेंटिंक। अब अजमेर केंद्र शासित प्रदेश था, और अजमेर केंद्र शासित प्रदेश था तो अजमेर में ये पांव रख रहा है, और अजमेर में पांव रखा, अजमेर आते इसने अजमेर के किले को देखा और इसके मुंह से एक शब्द निकल गया, और इसके मुंह से शब्द निकल गया। आर पी एस सी वाले तो वहां पर तैयार बैठे थे उस शब्द को सुनने के लिए जैसे, और एग्जाम के अंदर उस पेपर के अंदर उसको छाप दिया है। और क्या बिल दिया, निखिल राम राम भाई, अभिषेक शर्मा राम राम, प्रैक्टिस भी करवाएंगे, बिल्कुल अभिषेक प्रैक्टिस भी करवाएंगे, सब चलेगा साथ में। गुलशन राम राम, खूब खूब स्वागत आपका। अब मेरी बात को सुनो, हम अजमेर के अंदर हैं, अब अजमेर के अंदर है, अब सुनना, यहां पर हमारी चर्चा हो रही है, अजमेर आ गया है अब हमारे साथ साथ में लॉर्ड विलियम बेंटिंक। अब हम बोले हमारी कौन सुने, लेकिन यहां पर विलियम बेंटिंक बोल रहा है, नितिन गर्ल को भी गुड मॉर्निंग कर लेते वरना उस दिन की तरह गुस्सा हो जाएगी, गुड इवनिंग बेटा। तो अब ध्यान देना, अब विलियम बेंटिंक इसने कहा और ये कह रहा है भाई साहब ये तो क्या है, ये तो दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर है, और इसने इसको नाम दे दिया कि, और क्या कहा, कहा ये तो दुनिया का, दुनिया का दूसरा, दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर है। तो प्यारों इस जिब्राल्टर को लेकर ही दो प्रश्न बन गए। राजस्थान का जिब्राल्टर कौन कह रहा है? तो राजस्थान का जिब्राल्टर कह रहा है बिशप हेबर, और दुनिया का जिब्राल्टर कौन कह रहा है? ये कह रहा है विलियम बेंटिंग। कौन कह रहा है? ये कह रहा है विलियम बेंटिंग। तो दोनों का नाम याद रखना है ना, दोनों का नाम याद रखना। कोटा झालावाड़ कब चलोगे? जल्दी चलेंगे। आकांक्षा करी मैं भी गुस्सा हूं भाई, तुम तुम गुस्सा हो जाओ, मैं तुम्हारे बस गुस्से के लिए बना हूं। तुम सारे के सारे क्या करो, हमसे गुस्सा कर लो, है ना, ताकि तुम्हारे भी शांति हो जाए और हमारे भी शांति हो जाए, ठीक है। हाँ, ऐसे गुस्सा नहीं करते भाई, अच्छे बच्चे कब गुस्सा करते हैं? अच्छे बच्चे गुस्सा नहीं किया करते। अब आगे मेरे को पढ़ाने दोगे कि तुमको अजमेर घूमना नहीं है? आओ अब हम लोग आगे चर्चा करते हैं और बात करते हैं अजमेर के इस अजमेरू दुर्ग का निर्माण किसने और कब किया है। तो प्यारो हम लोग बात करें इस अजमेरू दुर्ग के निर्माण के बारे में, तो इसका निर्माण हो रहा है जब अजमेर की स्थापना हो रही ग्यारह सौ तेरह के अंदर, और किसके द्वारा हो रहा है? इसका निर्माण हो रहा है अजयपाल चौहान के द्वारा। किसके द्वारा हो रहा है इसका निर्माण? इसका निर्माण किया जा रहा है अजयपाल चौहान के द्वारा। अजयपाल चौहान जो सांबर से राजधानी का लेकर आ रहा है, अजमेर लेकर आ रहा है, और अजमेर को ही अपनी राजधानी बनाएगा, तो अपने लिए रहने के लिए एक समुचित व्यवस्था करेगा, एक किले का निर्माण भी ये कर रहा है अजयपाल चौहान। अब प्यारों लेकिन हम लोग पढ़ते हैं कि इस अजयमेरु दुर्ग का नामकरण किया जा रहा है, और इसका नामकरण किया जा रहा है तारागढ़ दुर्ग, और इसका नाम तारागढ़ दुर्ग करने वाला ये कौन था? तो इसमें हम लोगों को पता चलता है मेवाड़ का एक शासक है रायमल, और रायमल के जो बेटे थे उन बेटों में सबसे बड़ा बेटा है उड़ना राजकुमार जिसको कहा जाता है, जिसकी छतरी हम लोग पढ़कर आए थे कुंभलगढ़ के किले के अंदर बनी हुई है। और कौन है वो? वो है उड़ना राजकुमार पृथ्वी सिंह सिसोदिया। तो पृथ्वी सिंह सिसोदिया को अपने पिता रायमल के द्वारा यह तारागढ़ का किला जागीर के अंदर मिल गया है, और इस किले का वो नाम अपनी पत्नी तारा के नाम पर कर रहा है। तो इसका नाम कौन रख रहा है? इसका नाम तारागढ़ रख रहा है रायमल का पुत्र, रायमल का पुत्र जिसको हम क्या बोलते हैं? जिसको हम बोलते हैं उड़ना राजकुमार, उड़ना राजकुमार पृथ्वी सिंह, पृथ्वी सिंह सिसोदिया ने, पृथ्वी सिंह सिसोदिया ने सिसोदिया ने अपनी रानी अपनी रानी तारा के नाम पर तारागढ़ रख दिया। नाम पर नाम पर तारागढ़ रखा, तारागढ़ रखा। यह भी हम लोगों को याद रखना है। ये अजय मेरू से तारागढ़ क्यों बन गया? तो अजय मेरू से तारागढ़ इसलिए बन गया है क्योंकि यहां पर रायमल का बेटा उड़ना राजकुमार जिसको हम बोलते हैं पृथ्वी सिंह, ये पृथ्वी सिंह के पृथ्वी सिंह को जागीर में मिला था अपने पिता के द्वारा। तो पृथ्वी सिंह ने अपनी पत्नी तारा के नाम पर इसका नाम तारागढ़ रख दिया है। तो ये बन गया यहां पर तारागढ़। अब तारागढ़ किले के अंदर प्रवेश करना भाई अननोन पर्सन हम लोगों को, और तारागढ़ के किले के अंदर प्रवेश करें तो हम लोगों को सबसे पहले किस रास्ते से होकर जाना पड़ेगा? हर्ष बता, हम तेरे हवाले वतन साथियों क्योंकि तेरे यहां पर आए हुए हैं, तो बता। अब इस किले के अंदर प्रवेश करना है और किले के अंदर प्रवेश करने के लिए प्रवेश द्वार बने हुए हैं। तो हम लोग बात करें तारागढ़ दुर्ग के प्रवेश द्वार। प्रवेश द्वार ऊंचाई पर स्थित है, पहाड़ी पर स्थित है। तो ऊंचाई और पहाड़ी पर स्थित होने के कारण इसका रास्ता कैसा है? इसका रास्ता होगा टेढ़ा मेढ़ा। इसका रास्ता कैसा है? इसका रास्ता है टेढ़ा मेढ़ा। ये टेढ़ा मेढ़ा इसका रास्ता। अब आप कहोगे सर कुरकुरा है क्या है? अब जो भी समझो भाई, रास्ता तो इसका क्या है? टेढ़ा मेढ़ा ही है। तो अब टेढ़े मेढ़े रास्ते से होकर हमको प्रवेश करना है। तो प्रवेश करें, प्रवेश द्वार के बारे में हम बात करें, सबसे पहले यहां पर आ जाती है लक्ष्मण पोल। कौन सी पोल आ जाती है? सबसे पहले आ जाएगी प्यारो लक्ष्मण पोल। फिर लक्ष्मण पोल से अंदर की तरफ एंट्री मारोगे तो लक्ष्मण पोल से अंदर की तरफ एंट्री मारने पर फिर आपको मिलेगी सेकंड नंबर पे फूटा हुआ दरवाजा। कौन सा दरवाजा? फिर आपको मिलता है सेकंड नंबर पे फूटा दरवाजा, फूटा दरवाजा। और आगे बढ़ो और और आगे बढ़ोगे तो तीसरे नंबर पे एक दरवाजा और मिल रहा है। और तीसरे नंबर पे जो गेट मिल रहा है वो तीसरे नंबर पे मिलने वाला गेट कौन सा है? तो फूटा दरवाजे के पास में जाते हैं, थोड़ा बड़ा, इसलिए इसका नाम हो गया बड़ा दरवाजा। क्या हो गया? बड़ा दरवाजा। फिर बड़े दरवाजे के आगे निकलते हैं तो यहां पर एक और दरवाजा मिलता है। इस दरवाजे का नाम क्या है? तो इसका नाम मिलेगा हमको भवानी दरवाजा। क्या नाम मिल रहा है? इसका नाम मिल रहा है भवानी दरवाजा। और अंदर की तरफ चलो, अभी किला नहीं आया है तो और अंदर की तरफ चलेंगे। सर कितना चलवाओगे? जब तक लक्ष्य नहीं मिलेगी हम लोगों को चलना पड़ेगा, मंजिल तक नहीं पहुंच जाते तब तक हम लोग कंटिन्यू चलते रहेंगे। फिर आती है यहां पर हाथी पोल। इसका नाम क्या है? इसका नाम है हाथी पोल। और जब आप आखिर अपनी मंजिल तक पहुंच ही जाओगे तो यहां पर आप कहलाओगे इंद्र। तो ये बन जाता है इंद्र पोल। ये क्या बन जाएगी? ये बन जाएगी इंद्र पोल। तो यहां पर आ जाता है ये इंद्र पोल। सबसे लास्ट में आ जाएगी यहां पर इंद्र पोल। ये हम लोगों को याद रखने हैं। कहां से स्टार्ट हुए थे? लक्ष्मण द्वार से हम लोग स्टार्ट हुए थे। तो लक्ष्मण द्वार या लक्ष्मण पोल। फिर हम फूटे दरवाजे के अंदर घुसे, फूटे दरवाजे से फिर बड़े दरवाजे के अंदर गए, फिर मां भवानी के दरवाजे के अंदर गए, फिर हाथी पोल से होते हुए हम इंद्र दरवाजे तक पहुंच गए। ठीक है, वहां तक भी हम पहुंच गए। अब अंदर आए तो हम लोगों ने देखा यार इस किले के चारों तरफ तो बड़े बड़े बुर्ज बने हुए हैं। और प्रश्न आता है प्यारों कि अजमेर के इस तारागढ़ दुर्ग के चारों तरफ जो बुर्ज बने हुए हैं वो कुल कितने बुर्ज बने हुए हैं? सर आर एस का भी बैच लाओ, जल्दी लाएंगे प्यारों, जल्दी ही लाएंगे, चिंता मत करो तुम, ठीक है। जल्दी इसका भी बैच आएगा, आर एस वाला भी आएगा। लेकिन तुमको ये आर एस से कंटेंट कब मिल रहा हो तो बताओ। आर एस के बैच के अंदर भी आप कहीं राजस्थान की जी के उठाकर, आर्ट एंड कल्चर को उठाकर उसमें दुर्ग देखना, आपको इतना दुर्गों के बारे में नहीं पढ़ाया गया, चार चार पांच पांच लाइन के अंदर दुर्ग सलटा दिए गए हैं और यहाँ एक एक पीरियड के अंदर एक एक दुर्ग करवा रहे हैं, है ना। अब मेरी बात को सुन लो। अब यहां हम लोग बात करें यहां हम लोग बात करें तो हम लोगों को इस तारागढ़ दुर्ग के चारों तरफ, इस तारागढ़ दुर्ग में या तारागढ़ दुर्ग के कुल बुर्ज कितने हैं? तो प्यारों इन बुर्जों का नाम भी याद रखना है क्योंकि इन बुर्जों का नामकरण भी किया गया है। तो इन बुर्जों के बारे में बात करें तो विशेष रूप से हमको मिलते हैं चौदह बुर्ज। राजस्थान का सबसे अधिक बुर्जों वाला किला कौन सा है? जैसलमेर का किला। कितने बुर्ज पड़े थे हम लोगों ने? निन्यानवे किले पड़े थे। सेकंड नंबर पे जो किला है नितिन गर्ग, बहुत बढ़िया। और सेकंड किला वो कौन सा? वो भटनेर का किला भी हम लोगों को पढ़ना है। तो यहां कितने बुर्ज मिलेंगे? यहां पर मिलेंगे हम लोगों को चौदह बुर्ज। अब चौदह बुर्ज कौन कौन से हैं? हैं चौदह बुर्ज कौन कौन से हैं? तो इन चौदह बुर्जों को याद रखो। कैसे? घूंघट निकालकर। तो नंबर एक पे आ गया है घूंघट, घूंघट के बाद में आ गया है गुगड़ी, गुगड़ी के बाद में फूटा दरवाजा होगा तो यहां पर क्या है? फूटी बुर्ज भी आएगा। फूटा दरवाजा था तो फूटी बुर्ज नहीं आएगा क्या? उसके बाद में आ रहा है नक्काशी बुर्ज, या आप कह दो इसको नक्काशी की बुर्ज, नक्काशी की बुर्ज। उसके बाद में आ रहा है श्रृंगार चंवरी की बुर्ज, श्रृंगार चंवरी बुर्ज। श्रृंगार चंवरी मंदिर कहाँ है? चित्तौड़ के अंदर। बुर्ज कहाँ है? अजमेर के अंदर। श्रृंगार चंवरी बुर्ज के बाद फिर करना होगा हमको आर पार, तो यहां पर आ जाता है आर पार का अत्ता बुर्ज, आर पार का अत्ता बुर्ज। और फिर भाई साहब जानू नायक का बुर्ज, फिर क्या आएगा? फिर आएगा जानू नायक। आप ये मत सोचना बाबू सोना टोना मोना जानू, ये अभी बोला जाता, उस समय बोला जाता था। जानू नायक का बुर्ज। फिर आएगा पीपली बुर्ज, पीपली बुर्ज। उसके बाद बाद में आता है इब्राहिम शहीद बुर्ज, इब्राहिम शहीद बुर्ज। इब्राहिम शहीद के बाद आता है दोराई बुर्ज, दोराई का युद्ध पढ़ा था, दोराई और धर्मत का युद्ध, दोराई बुर्ज। उसके बाद में बांद्रा बुर्ज, बांद्रा ज्यादा बैठे रहते तो ये आ गया बांद्रा बुर्ज। बांद्रा किसको बोलते हैं? मंकी को, बांद्रा बुर्ज। फिर इमली के पेड़ वाला हो गया इमली बुर्ज, इमली बुर्ज। खिड़की की तरफ बना हुआ है उसका नाम हो गया खिड़की बुर्ज, खिड़की बुर्ज। और जीत का एहसास दिलाने वाला हो गया फतेह बुर्ज, फतेह बुर्ज। ये हो गए प्यारो इसके बुर्ज हैं, ये हो गए बुर्ज। <laughs> सो हम सारा सारे सब्जेक्ट कवर होंगे, आप टेंशन ना लो, सारे सारे के सारे सब्जेक्ट कवर होंगे, आप चिंता मत करो, है ना। अब मेरी बात को सुनो, घूंघट बुर्जों के नाम देखो, घूंघट, गुगड़ी फूटी बुर्ज, नक्काशी की बुर्ज, श्रृंगार चंवरी बुर्ज। श्रृंगार चंवरी चित्तौड़ के अंदर तो मंदिर हो गया और यहां पर हो गया बुर्ज। आर पार का अत्ता जानू नायक का बुर्ज, पीपली बुर्ज, इब्राहिम शहीद का बुर्ज, दोराई बुर्ज, बांद्रा बुर्ज, इमली बुर्ज, खिड़की बुर्ज और फतेह बुर्ज। ये तो हो गए हैं मेन मेन प्राचीन प्राचीन बुर्ज। लेकिन इसके अलावा अब आप कहोगे सर हो तो गए चौदह, आपने तो चौदह ही लिखा है। हाँ लिखा है, लेकिन इसके अलावा भी हम लोगों को कुछ बुर्ज और याद करने होते हैं, दो और। सर और मन भरा नहीं क्या? नहीं भरा, मन थोड़ी भरता है। तो एक आ जाता है यहां पर सैयद बुर्ज, आपको ये तो सोलह हो जाएंगे, कोई बात नहीं, सैयद बुर्ज। और उसके बाद में एक मिलता हम लोगों को हुसैन बुर्ज, हुसैन बुर्ज, ठीक है। ये दो बुर्ज भी हम लोगों को और याद रखने हैं, इनको भी हम लोगों को देखना है। फिर प्यारो किले इतने देखें, हमारे रसगुल्ले ने तो कह दिया सर हाँ ओ गुरुजी जानू, हाँ जानू, है ना। तो कई सारे इतने चढ़ते चढ़ते देखते देखते प्यासे हो गए। सर पानी वानी की कोई व्यवस्था है कि नहीं है? बिल्कुल पानी की व्यवस्था है। और चलो आपको दो तीन तालाब बता देता हूं, जितना मन करे उतना आप क्या करना, यहां से पानी पीना। अब यहां पर इस अजमेर दुर्ग के अंदर या तारागढ़ दुर्ग के अंदर जो जलाशय बने हुए हैं, वो तारागढ़ दुर्ग में स्थित जलाशयों की बात करें, तारागढ़ दुर्ग में स्थित पानी पीने के जो जलाशय हैं, वो पानी पीने के जलाशय कौन कौन से हैं, कहां कहां पर हम लोगों को जलाशय यहां पर मिलते हैं। तो सबसे पहले पानी पीने के जलाशय के अंदर एक गोल तालाब दिख रहा है आपको, वहां पर चले जाओ और इसको यहां पर बोला जाता है गोल झालरा। क्या बोला जाएगा? गोल झालरा। अब बड़ा दरवाजा मिला तो यहां पर मिलेगा बड़ा झालरा, थोड़ा तालाब बड़ा, इसको क्या कहा जाएगा? बड़ा झालरा कहा जाएगा। फिर यहां पर आ जाएगा नाना साहब का झालरा, है ना, नाना साहब का झालरा। और नाना साहब के झालरे के बाद आ जाएगा आप लोगों के पास में इब्राहिम झालरा। कौन सा? इब्राहिम झालरा, इब्राहिम झालरा। गोल झालरा, बड़ा झालरा, नाना साहिब का झालरा और इब्राहिम झालरा, ये हो जाएंगे सारे के सारे, है ना। गोल झालरा, बड़ा झालरा, नाना साहब का झालरा और इब्राहिम झालरा, इब्राहिम झालरा, ये सारे के सारे हम लोगों को याद रखना। ये तो हो गए वहां पानी पीने के बड़े बड़े तालाब जहां पर हम लोगों को पानी मिलता है। अब प्यारो हम लोग इस किले के अंदर जब प्रवेश करें तो इस किले के अंदर हमको और क्या क्या मिलता है और इस किले के क्या क्या इतिहास रहा, इस किले से जुड़े हुए क्या क्या प्रश्न बन सकते हैं। तो एक तो आपको याद रखना है, यहां पर एक दरगाह बनी हुई है जो यहां तारागढ़ के किले के पहले गवर्नर थे, और कौन थे? मीर साहब। तो मीर साहब की हम लोगों को यहां पर दरगाह मिलती है। तो एक तो याद रखना हम लोगों को ये मीरा साहब या मीर साहब, नंबर एक हमको मिलते हैं यहां पर मीरा साहब की दरगाह।
मीरा साहब की दरगाह। और कौन थे ये मीरा साहब? ये मीरा साहब है कौन? तो बताया गया ये तारागढ़ के पहले गवर्नर थे। ये कौन थे? ये थे तारागढ़ के प्रथम गवर्नर, क्योंकि फिर मुगलों के अधीन भी तो रहा, तारागढ़ के पहले गवर्नर, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग बात करें तो उत्तर भारत के अंदर केवल एक जगह आप लोगों को एक जानवर की मजार भी मिलती है। उस जानवर के पीछे पूरी की पूरी मजार बना दी गई है। और बताओ कौन से जानवर की मजार मिलती है, जल्दी से बताओ कौन से जानवर की मजार यहां पर मिलती है? उत्तर भारत के अंदर और कहीं पे नहीं मिलेगी, केवल यही मिलेगी। तो हम लोग बात करें यहां पर मिलती है हम लोगों को घोड़े की मजार। यहां पर क्या मिलती है? यहां पर मिलती है घोड़े की मजार, घोड़े की मजार। और ये जो घोड़े की मजार है ये उत्तर भारत की एकमात्र मजार है, घोड़े की मजार। और ये उत्तर भारत की एकमात्र, उत्तर भारत की एकमात्र किसी जानवर की मजार है, ऐसी एकमात्र मजार है। और किस जानवर की है? घोड़े की मजार है। प्रश्न आया हुआ है, ये प्रश्न आया हुआ है, याद रखना है ना। हाँ शुभम, एक एक चीज के बारे में बात करेंगे, बिल्कुल हम बात करेंगे। फिर प्यारो हम लोग बात करें तो हमारे जोधपुर के एक भाभी सा थे और वो हमारे भाई साहब से गुस्सा होकर आकर यहां बैठ गए। और हमारे जोधपुर वाले भाभी साहब गुस्सा होकर आए, ऐसे गुस्सा हुए एक जिंदगी भर उन्होंने हमारे जोधपुर वाले भाई साहब का साथ नहीं देखा। लेकिन प्यारों अपने पतिव्रता धर्म के अंदर इतनी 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 सटीक महिला रही वो कि जब पति की मृत्यु होती है तो उन पगड़ी के साथ में वो सती हो जाती है। और बताओ कौन है? रूठी रानी। तो यह हम लोगों को रूठी रानी, हम लोग बात करें उमादे, और उमादे को इतिहास के अंदर क्या कहा जाता है? कहा जाता है रूठी रानी। और उमादे की हम लोगों को यहां पर छतरी भी मिलती है। अपने पति मालदेव के पीछे ये सती हो जाती है। और उमादे की मृत्यु कैसे हुई? तो ये अपने पति, पति का नाम क्या था? पति का नाम था मालदेव। और मालदेव के पीछे, मालदेव के पीछे ये सती हो गए, मालदेव के पीछे सती हो गए। अब मालदेव के पीछे सती हुए कैसे? तो मालदेव की पगड़ी के साथ, है ना। कैसे हो रहे हैं ये? ये हो रहे मालदेव की पगड़ी के साथ सती हुए हैं, मालदेव के शरीर के साथ सती नहीं हुए, पगड़ी के साथ सती हुए। अब प्यारो एक सती प्रथा से प्रश्न पूछ लेता हूं। अब सती प्रथा हम लोग देखते हैं मोस्टली तीन प्रकार की होती है। अगर चिता के अंदर पति के साथ में प्रवेश कर रही है, पति के शरीर के साथ में प्रवेश हो रहा है, तो है सहमरण। उसको क्या कहा जाएगा? उसको कहा जाएगा सहमरण। लेकिन पति की कोई निशानी के साथ में सती हो रहे हैं, पति के शरीर के साथ में नहीं हो रहे हैं, पति की निशानी के साथ में सती हो रहे हैं, इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है अनुमरण। इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है अनुमरण, यानी उसके पीछे किसी निशानी के पीछे सती हो रही है, तो यहां हो रही है। और एक अपने बेटे के पीछे सती होते हैं, और बेटे के पीछे सती होते हैं, उसको क्या कहा जाता है?
आप कहोगे सर पति के पीछे सती होते हैं ना? ना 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 ना, बेटे के पीछे भी सती होते हैं। बेटे के पीछे भी हम लोगों ने अपने प्राण त्यागने के ऐसे कई सारे उदाहरण देखे हैं, उसको बाला सती कहा जाता है, है ना। हाँ, याद रखना। तो ये क्या है? ये अनुमरण हो रहा है। यहां पर ये क्या हो रहा है? समरण नहीं है, ये क्या है? ये अनुमरण सती प्रथा है। ये कैसी अनुमरण सती प्रथा है। उमादेवी की छतरी भी हम लोगों को मिलती। जिंदगी भर पति को पहली रात्रि में, शादी की पहली रात्रि के अंदर दासी के साथ पकड़ लिया था और उस दासी ने काम का बड़ा क्या बोला, जा इसके साथ में, हम तेरे साथ में नहीं आएंगे। फिर चौथा हम लोग बात करें तो हम लोगों को इसी महल के अंदर पृथ्वीराज का स्मारक भी देखने को मिलता है। पृथ्वीराज चौहान का स्मारक भी यहां पर बना हुआ है। और क्या क्या बना हुआ है? यहां पर बना हुआ है शीशा खाना, और यहां पर क्या बना हुआ है? शीश खान या शीशा खाना भी यहां पर बना हुआ है। ये भी याद रखना, ये भी याद हमको रखना होगा। प्यारो हम लोग बात करें इस किले का मुगलों के साथ में भी बड़ा संबंध रहा है, अंग्रेजों के साथ में भी बड़ा संबंध रहा है। क्या संबंध रहा है मुगलों के साथ में, क्या संबंध रहा है इसका अंग्रेजों के साथ में? तो सबसे पहले हम मुगलों के साथ में बात करें तो यहां पर मुगल शासक जहांगीर और मुगल शासक जहांगीर की किसी के साथ में मुलाकात हो रही है, और मुगल बादशाह मुगल बादशाह जहांगीर और इस किले के अंदर मुगल बादशाह जहांगीर किसके साथ में मिल रहा है? जहांगीर की मुलाकात, जहांगीर की मुलाकात कहां पर? यहीं तारागढ़ में, यहीं तारागढ़ दुर्ग में, तारागढ़ दुर्ग में मुगल बादशाह जहांगीर की मुलाकात हो रही है। और किससे हाय हेलो कर रहा है ये जहांगीर? जल्दी से बताओ किससे मिलेगा यहां पर जहांगीर? बोलेगा हेलो कैसे हो। हाँ, जहांगीर यानी अकबर के किले के अंदर मिला। जहांगीर की मुलाकात यहां पर नहीं, सॉरी अज, अजमेर के अंदर हो रही है, लेकिन यहां नहीं हो रही, अजमेर आ, उसके अकबर किले के अंदर हो रही है। ये यहां पर मिस्टेक हुई। तो हम लोग बात करें यहां पर फिर किसी का जन्म हुआ है। हाँ बताओ किसका जन्म हुआ है? ना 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 ना, ये गलत हो गया यहां पे। तो हम लोग बात करें शाहजहां के बारे में, तो यहां हम लोग देखेंगे शाहजहां के पुत्र, शाहजहां का बेटा, शाहजहां के पुत्र दारा शिकोह, और दारा शिकोह का जन्म यही हो रहा है। दारा शिकोह का जन्म, और दारा शिकोह का जन्म कहां हो रहा है? दारा शिकोह का जन्म यही हो रहा है इस तारागढ़ के किले के अंदर, तारागढ़ दुर्ग में। एक तो हमको ये याद रखना है, नंबर पहली बात। उसके बाद हम लोगों को और क्या याद रखनी है, हम लोग बात करें औरंगजेब यहां पर शरण ले रहा है, और औरंगजेब कब शरण ले रहा है? तो औरंगजेब ने धौलपुर के युद्ध के बाद, धौलपुर युद्ध में पराजित होने के बाद यहां पर आकर छुप गया। कब किसको क्या मुंह दिखाऊं, पराजित होकर होकर तारागढ़ में शरण ली।
पराजित होकर यहीं तारागढ़ दुर्ग में शरण ली। एक ये भी याद रखना, तारागढ़ दुर्ग में शरण ली, तारागढ़ के किले के अंदर शरण ली। अंग्रेज भी यहां पर आए, अंग्रेज अपने टाइम पीरियड के अंदर, और अंग्रेज यहां पर क्या करने आए थे? तो अंग्रेज कहते थे कि देखो उस समय हमारे यहां पे फिल्मों के अंदर देखते हैं ना कि अकबर ने हल्दी घाटी की योजना अकबर के किले के अंदर बनाई थी। अजमेर के अंदर जो दूसरा किला है, अभी एक किले नहीं पढ़ना, दो किले पढ़ने आपको अजमेर के अंदर। तो अकबर का किला है उसमें बने, इसमें नहीं बने। कंफ्यूज मत हो जाना, कंफ्यूज मत हो जाना। अब मेरी बात को सुनो, अब मेरी बात को सुनो सुनो सुनो, क्या कह रहे थे? हाँ, अंग्रेजों का भी यहां संबंध रहा है। क्या संबंध रहा है? हम लोग पुराने फिल्म, ज्यादा पुराने नहीं, अभी बीच की टाइम नब्बे के दशक के, क्योंकि हम लोग नब्बे के दशक वाले बच्चे हैं, तो नब्बे के दशक की जो फिल्में देखते हैं, तो नब्बे के दशक की फिल्मों के अंदर हमको दिखता है कि हीरोइन की दादी या हीरोइन की नानी बीमार पड़ती है, हार्ट की बीमारी हो जाती है, तो डॉक्टर कहते हैं कि इनको तुम लेकर जाओ पहाड़ों की तरफ। कहां लेकर जाओ? पहाड़ों की तरफ लेकर जाओ, हिल स्टेशन के लेकर जाओ, जगह चेंज होगी, थोड़ा मौसम चेंज होगा, इनका शरीर सुधरेगा। और वहीं पर हिमाचल प्रदेश के अंदर सेब के बागानों के अंदर ट्रक भरता हुआ इस हीरोइन को हीरो मिल जाता था, और वो दोनों की आंखें लड़ती थी, फिर पहाड़ से गड़गड़ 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 ऐसे गुट्टे खाते थे और प्रेम हो जाता था, है ना। और यहां आप जैसे तो बेचारे जिंदगी भर पीछे पीछे घूमते हैं, लेकिन फिर भी प्रेम नहीं होता। वो फिल्मी कहानी अलग है। तो यहां पर भी अंग्रेज अपना जो स्वास्थ्य का अनुकूल जगह के लिए चुनाव करना होता तो इस अजमेर के तारागढ़ किले को चुन लेते थे। वो कहते थे ये तो हमारा सैनिटोरियम है। और सैनिटोरियम का मतलब क्या होता है? सैनिटोरियम का मतलब होता है उनका स्वास्थ्यालय। ये तो हमारा स्वास्थ्यालय, आरोग्य निवास है। तो हम लोग बात करें अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने तारागढ़ दुर्ग को तारागढ़ दुर्ग को अपना अपना क्या चुना? अपना, तो अपना सैनेटोरियम, अपना सैनेटोरियम। और सैनेटोरियम का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है स्वास्थ्यालय, या इसको कहा जाता है आरोग्य निवास, आरोग्य निवास के रूप में चुना, आरोग्य निवास के रूप में इसको चुना, आरोग्य निवास के रूप में इसको चुना है। यह भी हम लोगों को याद रखना होगा, है ना। नेटवर्क की प्रॉब्लम है किसके भाई? नेटवर्क की आपके आ रही है, मेरे आ रही है, किसके आ रही है ये भी बता दो, है ना। तो इसको सैनिटोरियम के रूप में भी चुना जा रहा है, ये सैनिटोरियम भी हमको याद रखना। अंग्रेज किस रूप में उपयोग करते थे? तो अब प्रश्न के अंदर सीधा प्रश्न आ जाता है, अंग्रेजों के द्वारा राजस्थान के किस किले को सैनिटोरियम के रूप में चुना गया? तो अंग्रेजों के द्वारा किसके रूप में सैनिटोरियम, किस किले को सैनिटोरियम के रूप में चुना जा रहा है? इस अजमेर के तारागढ़ किले को सैनिटोरियम के रूप में चुना जा रहा है, यह भी याद रखना।
अब जहांगीर कह रहा है यार तूने मेरा नाम काट के अच्छा नहीं किया, कुछ तो मेरे बारे में बता दे इस किले के अंदर। हमने कहा ठीक है बता देंगे। तो तारागढ़ किले के अंदर एक घाटी के अंदर चश्म ए नूर महल मिलता है, और तारागढ़ की घाटी के अंदर ये जो चश्म ए नूर महल, चश्म ए नूर महल, और चश्म ए नूर महल की बात करें तो चश्म ए नूर महल है कहां पर? तो यह है तारागढ़ की घाटी में स्थित, तारागढ़ की घाटी में स्थित महल। और आपसे पूछ लिया जाए इस तारागढ़ की घाटी में स्थित इस चश्म ए नूर महल का निर्माण कौन करवा रहा है, तो देखो नाम से ही पता चल जाएगा ना, इसका निर्माण कौन करवा रहा है? जहांगीर। और जहांगीर द्वारा हो रहा है निर्माण, क्योंकि जहांगीर की प्रेमिका तो भी आई है। जहांगीर की प्रेमिका नूर जहां अजमेर के अंदर हम लोगों ने पढ़ा था सुभाष उद्यान, याद है या भूल गए? अन्ना सागर झील के किनारे जहां पर बारह दरियों का निर्माण किया गया था, है ना। तो यहां पर जहांगीर ने अपनी प्रेमिका नूर जहां की याद के अंदर नूर जहां के लिए भी एक महल बनाया है। और यहां पर क्या है? चश्म ए नूर महल। कौन सा? चश्म ए नूर महल, इसको भी याद रखना। सर जी शाहजहां ने भी सरगम की पांच, हाँ बिल्कुल, आना सागर के किनारे जो पांच बार बारह दरिया है, पांच दरवाजे हैं, उनका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। उद्यान किसने लगवाया है? जहांगीर ने लगवाया है। और बारह दरियों का निर्माण जो पांच दरवाजे, नाम बारह के बारह दरवाजे नहीं, पांच दरवाजे संगमरमर के, सफेद संगमरमर के, वो शाहजहां के द्वारा बनाए गए, है ना, याद रखना। ठीक है, ये तो हो गया चश्मे नूर महल तारागढ़ की घाटी के अंदर। अब चलो अगले किले की तरफ चलते हैं, और अगला किला अभी अजमेर के अंदर ही रहना, अभी तो अजमेर के अंदर घूमेंगे। अब आ रहा है अकबर का, अरे उसके बारे में एक बात और सुन लो, एक बात और सुन लो इस तारागढ़ के बारे में। और तारागढ़ के बारे में और क्या कहा जाता है? इस तारागढ़ के बारे में कहा जाता है राजस्थान में सर्वाधिक आंतरिक आक्रमण झेलने वाला किला, सर्वाधिक आंतरिक आक्रमण, सर्वाधिक आंतरिक आक्रमण झेलने वाला दुर्ग। सबसे ज्यादा आंतरिक आक्रमण किसने झेला है? झेलने वाला दुर्ग यही अजमेर का तारागढ़ है। और आपसे पूछ लिया जाए, क्या आपसे पूछ लिया जाए सर्वाधिक, ओहो हो हो, इसको तब छेड़ना ही गुनाह है, ठीक है, ये कॉपी पेस्ट होगा नहीं। आपसे पूछ लिया जाए सर्वाधिक सर्वाधिक बाह्य आक्रमण, बाह्य आक्रमण झेलने वाला दुर्ग कौन सा है? तो किसका नाम बताओगे? बाह्य आक्रमण झेलने वाला दुर्ग पढ़ा है मैंने आपको, तो कौन सा किला आएगा? तो आएगा भटनेर दुर्ग। कौन सा किला आएगा? तो किला आ जाएगा आपके भटनेर का किला। भटनेर का किला हनुमानगढ़ वाला, बहुत बढ़िया है ना। तो भटनेर का किला तो झेल रहा है बाह्य आक्रमण, और तारागढ़ का झिल्ला किला झेल रहा है सर्वाधिक आंतरिक आक्रमण। दोनों चीज को हमको याद रखना है। अब आओ हम लोग बात करते हैं अकबर के किले के बारे में, है ना। अब क्या देखना हमको? अब हमको देखना है अकबर का किला। अकबर के किले के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। और क्या चर्चा करेंगे अकबर के किले के बारे में? ले, इसको क्या हुआ है? ठीक है, अब सुनो, अब किला आ रहा है अपना, और किला कौन सा आ रहा है? नया किला जो आएगा। अब नया किला आ रहा है अकबर का किला। अकबर का किला। सबसे पहले पहला प्रश्न आता है, इस किले का निर्माण कौन और कब करवा रहा है? निर्माण कब करवा रहा है और कौन करवा रहा है? दो प्रश्न तो बन गए यही, निर्माण कब और किसके द्वारा। और तीसरा प्रश्न बनेगा, इसके निर्माण का कारण क्या रहा, क्यों इस किले का निर्माण करवाया गया है। और इसके बाद जो प्रश्न बनेगा वो प्रश्न बनेगा, इस किले के अन्य नाम क्या क्या है, इस किले को और किन किन नामों से जाना जाता है। बताओ बताओ। सबसे पहले पहला प्रश्न, इस किले का निर्माण कब और किसके द्वारा हो रहा है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इस किले के निर्माण के बारे में बात करें तो निर्माण हो रहा है पंद्रह सौ सत्तर से लेकर पंद्रह सौ बहत्तर के बीच में। और पंद्रह सौ सत्तर से पंद्रह सौ बहत्तर के बीच में निर्माण कौन करवा रहा है? तो मुगल बादशाह जिसका नाम है उसी के नाम से किला बन रहा है। और निर्माण कौन करवा रहा है? अकबर, अकबर के द्वारा। और क्यों करवा रहा है, करवाने के पीछे वजह क्या है? ना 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 शुभम ना, गलत है। हाँ आकांक्षा बिल्कुल, पर क्यों करवा रहा है? करवाने किले बनाने के पीछे का जो कारण था, है ना, वो कारण क्या था? तो कारण के बारे में बात करें तो कारण अकबर की गुजरात विजय के उपलक्ष्य के अंदर क्यों करवाया जा रहा है ये किला बनाया जा रहा है? अकबर की गुजरात विजय के उपलक्ष्य में, गुजरात विजय के उपलक्ष्य में उपलक्ष्य में इस किले का निर्माण करवाया गया है। अब आ जाता है इस किले के अन्य नाम क्या क्या है। तो सबसे पहले तो इसको क्या क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है मैगजीन दुर्ग। क्या कहा जाता है इसको? इस किले को कहा जाता है मैगजीन दुर्ग। इसे और क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है शस्त्रागार दुर्ग, शस्त्रागार का किला या मैगजीन दुर्ग। इसे और क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है अकबर का दौलत खाना। इसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा अकबर का दौलत खाना। दौलत खाना भी इसको कहा जाएगा। यह भी हम लोगों को याद रखना है। मैगजीन दुर्ग, शस्त्रागार और अकबर का दौलत खाना। कौन सा किला? ये अकबर का किला। कहां पर स्थित है? ये एकदम अजमेर शहर के अंदर स्थित है। कहां पर स्थित है? ये अजमेर के शहर के अंदर बीचों बीच में ये स्थित है। ये भी हम घूम के ही चलेंगे, आए आए किरा लगाकर, तो इसको भी साथ साथ में क्या कर लें, घूम ही लेना। प्यारो, मैंने आप लोगों को एक प्रश्न दिया था और प्रश्न दिया था राजस्थान का पहला किला जो हिंदू यानी राजपूत और मुस्लिम यानी मुगल शैली, तो हिंदू मुस्लिम शैली या आप राजपूत मुगल शैली कह लो, तो राजस्थान का पहला किला जो हिंदू मुस्लिम शैली के अंदर बना है या राजपूत मुगल शैली में बना है, तो हम लोगों ने बात की थी कौन सा होगा? आमेर का किला होगा। कौन सा किला होगा? आमेर का किला। लेकिन प्रश्न में यह पूछ लिया जाए आप लोगों से कि राजस्थान का वो पहला किला जिस किले को पूरी तरह से इस्लामिक शैली में, जिसे पूरी तरह से मुगल शैली के अंदर बनाया है, तो कौन सा होगा? तो हो जाएगा ये वाला किला, अकबर का किला। बीकानेर का दूसरे नंबर पे होगा, अननोन पर्सन मैंने ये लिखा था, राजस्थान का दूसरा किला जो राय सिंह के द्वारा बनाया गया, सेकंड नंबर का किला। ठीक है, याद रखना यहां पर। तो हम लोग बात करें यहां पर अकबर का किला, और इस अकबर के किले से क्या प्रश्न बनता है? अकबर का किला, तो यहां से प्रश्न बनता है राजस्थान का पूरी तरह, राजस्थान का पूर्णतः पूर्णतः इस्लामिक शैली, इस्लामिक शैली में, इस्लामिक शैली में निर्मित किला या इस्लामिक शैली में निर्मित दुर्ग। एक बात, फिर और क्या प्रश्न बनता है यहां से? नोट लगाकर लिखते हैं, नोट लगाकर याद रखना, नोट लगाकर लिखेंगे, याद रखना। हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम शैली में निर्मित, हिंदू मुस्लिम शैली में निर्मित राजस्थान का राजस्थान का पहला किला। और हिंदू मुस्लिम शैली में राजस्थान निर्मित राजस्थान का पहला किला कौन सा होगा? तो यहां पर हम लोग नाम बताएंगे आमेर दुर्ग। कौन सा किला हो जाएगा? आमेर का किला। और सेकंड पूछ लिया जाए तो सेकंड कौन सा हो जाएगा? सेकंड हो जाएगा बीकानेर, जूनागढ़ बीकानेर। कौन सा हो जाएगा? सेकंड नंबर पे हो जाएगा जूनागढ़ बीकानेर। ये भी याद रख लेना साथ में, ठीक है, ये भी याद रख लेना, ठीक है। हाँ, एकमात्र राजस्थान का मुस्लिम किला, इसलिए इसको मुगल किला भी कहा जाता है। एक नाम क्या हो जाएगा इसका? इसको क्या कहा जाता है? इसको मुगल किला भी कहा जाता है। मुगल किला या मुगल दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। यह भी हम लोगों को याद रखना होगा। अब यहां से क्या क्या प्रश्न बनेंगे? अब प्रश्न बनते हैं अकबर के साथ में कौन बैठा है? अकबर के साथ में बैठा है मानसिंह, और मानसिंह को सेना देकर हल्दी घाटी के युद्ध के लिए भेजा जा रहा है। लेकिन पहले अकबर और मानसिंह दोनों योजना बना रहे हैं, और दोनों के द्वारा जो योजना बन रही हल्दी घाटी के युद्ध के अंदर किस प्रकार की हम लोगों को तैयारी करके जाना है, वो योजना यहीं पर बन रही है। तो हम लोग बात करें हल्दी घाटी युद्ध की योजना, हल्दी घाटी युद्ध की योजना, युद्ध की योजना किसके द्वारा? अकबर व मानसिंह द्वारा, अकबर व मानसिंह द्वारा अकबर के किले में, और ये कौन सा? अजमेर, ये अकबर का दुर्ग अजमेर में, अजमेर में बनाई गई। यहीं पर ये लोग क्या कर रहे हैं? योजना बना रहे हैं आक्रमण करने की, अटैक करने की, ठीक है। अब हम लोग जहांगीर को यहां पर लाकर बिठा देते हैं और हम लोग एक समय देखें, एक घटना देखें, और पहले तो उसका समय याद कर लो। समय कब का रहेगा? समय रहेगा दस जनवरी, यानी हमारे जन्मदिन से एक दिन पीछे। आपको पता राजस्थान का कोर्स कब लॉन्च हुआ था? अपने खान ग्लोबल स्टडी पर। देखो कितना आभार मानते हैं हम इन आ, हमारे मैनेजमेंट वालों का और हमारी पूरी टीम का, कितना आभार मानते हैं अब आपको बताते हैं। सबसे पहले तो बताओ अपने यहां पर ये बैच लॉन्च कब हुआ? राजस्थान की पहली क्लास जो अपना मेन चैनल था खान ग्लोबल स्टडी, उस पर किस तारीख को आई थी? नौ जनवरी को आई थी। कब आई थी? नौ जनवरी को आई थी, नौ जनवरी को आई थी, है ना? याद है या नहीं है तुमको? पहली क्लास से कौन जुड़ा हुआ है? जब के जी एस मेन चैनल पे क्लास चली थी तब से कौन जुड़ा है बताओ? कोई है कि नहीं है? ग्यारह जनवरी नहीं थी, नौ जनवरी थी, नौ जनवरी थी। तो यहां पर याद रखना दस जनवरी, दस जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ सोलह क्या सोलह सौ सोलह, दस जनवरी सोलह सौ सोलह। सर मैं देख रहा हूं अननोन पर्सन, बहुत बढ़िया। तो बताओ उस दिन क्या था नौ जनवरी वाले दिन? दस जनवरी उन्नीस सौ सोलह। तो यहां हम लोग बात करें तो यहां पर जहांगीर व जेम्स प्रथम का राजदूत थॉमस रो, और थॉमस रो की जो भेंट हो रही है वो थॉमस रो की इनकी मुलाकात कहां हो रही है? तो इन दोनों की मुलाकात भी हो रही है यहीं अकबर के दुर्ग में, अकबर के किला में, अकबर के किले में। यहीं पर इन दोनों के बीच में क्या हो रही है? मुलाकात हो रही है। और हम लोग बात करें और हम लोग बात करें इस किले पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया था। इस किले पर किसने अधिकार कर लिया था? अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया था। और अंग्रेजों के द्वारा कब अधिकार कर लिया गया है? तो अंग्रेजों ने अधिकार किया था इस किले के ऊपर अठारह सौ और एक के अंदर। कब अधिकार कर लिया? अठारह सौ और एक के अंदर। तो अठारह सौ एक में अठारह सौ एक में अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने अकबर दुर्ग पर अधिकार कर लिया, अकबर दुर्ग पर अधिकार कर लिया। और इन्होंने कहा ठीक है, ये तो अब हमारे पास में हो गया, अब हमारे पास में हो गया तो हम इसका क्या करेंगे? अपना आयुध भंडार बनाएंगे। और आयुध भंडार का मतलब क्या होता है? आयुध भंडार का मतलब होता है अब हम क्या करेंगे, इसको अपना शस्त्रागार बनाएंगे, मैगजीन बनाएंगे। और अंग्रेजों ने इसे, है ना, क्या कर लिया, इसे अपना इसे अपना शस्त्रागार, और शस्त्रागार को क्या बोलते हैं? मैगजीन, मैगजीन बना लिया। अब तो अंग्रेजों के पास में हो गया, है ना। अब किसके पास में हो गया? अंग्रेजों के पास में हो गया। तो बंगाल विभाजन करने वाला भारत का गवर्नर जनरल कौन था? वो भी यहां पर आ रहा है। और बंगाल विभाजन करने वाला वो कह रहा बंगाल विभाजन करें, कम से कम भारतीयों को बताएं तो सही, हम भी कुछ ना कुछ यहां पर क्या करेंगे। अरे वाह, क्या बात है कोमल, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। तो वो यहां पर आकर क्या कह रहा है? वो आकर कह रहा है देखो हमने बंगाल को तो तोड़ दिया, लेकिन तुम्हारे इस टूटे हुए किले को हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे, रिपेयरिंग कराएंगे। तो इसका जीर्णोद्धार हो रहा है, इसकी मरम्मत की जा रही है। और अकबर के दुर्ग की मरम्मत किसके द्वारा हो रही है? तो अकबर दुर्ग का जीर्णोद्धार, जीर्णोद्धार। और अकबर के किले का जीर्णोद्धार किसने करवाया है? तो इसका जीर्णोद्धार करवाने वाला कौन होगा, जल्दी से बताओ। तो इसका जीर्णोद्धार हो रहा उन्नीस सौ पांच के अंदर, और किसके द्वारा? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। कौन करवाएगा इसका जीर्णोद्धार? लॉर्ड कर्जन करवाएगा। कर्जन के द्वारा इसका जीर्णोद्धार हुआ है। सत श्री अकाल गुरु साहिब जी। हाँ, Lord Curzon, very good very good, बहुत बढ़िया। अब मेरी बात को और सुनो, हम लोग बात करें तो मैंने आप लोगों को जब अभिलेख पढ़ाए थे तो बडली गांव का अभिलेख पढ़ाया था मैंने आपको। हम्म पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? बिलोत माता के मंदिर के पास मिलता हम लोगों को। और उस अभिलेख को वर्तमान में अजमेर के इसी अकबर के किले के अंदर एक संग्रहालय बना हुआ है, और उस संग्रहालय का नाम क्या है? राजपूताना म्यूजियम। उसको क्या बोलते हैं? राजपूताना म्यूजियम। और ये राजपूताना म्यूजियम कहां है? यहीं पर बना हुआ है। तो हम लोग बात करें इसी दुर्ग में, इसी दुर्ग में एक संग्रहालय बना हुआ। संग्रहालय का नाम क्या है? संग्रहालय का नाम है राजपूताना म्यूजियम। म्यूजियम गौरीशंकर हीराचंद ओझा के द्वारा राजपूताना म्यूजियम जिसको हम कहते हैं। ये कैसा संग्रहालय है? यह है गवर्नमेंट संग्रहालय, यानी राजकीय संग्रहालय। राजकीय संग्रहालय स्थित है, राजकीय संग्रहालय भी यहां पर बना हुआ है। तो इसको भी हमको देखना है, इसको भी हमको याद रखना है, ठीक है। हाँ, अब मेरी बात को सुनो और मेरी बात को सुनो। और बात क्या है? बात यह है, कल मैं आपके टेस्ट लेने वाला हूं। किसका टेस्ट लेने वाला हूं पता है तुमको? तो कल तुम्हारे टेस्ट रहेगा कल शाम को आठ बजे वाली क्लास के अंदर। तो दो अप्रैल दो अप्रैल दो हज़ार चौबीस, किसी को मान लो पी डी एफ अगले साल मिले तो वो कहेगा कल टेस्ट है क्या? दो अप्रैल दो हज़ार चौबीस है ना। तो हम लोग लेंगे राजस्थान के प्रमुख दुर्ग और राजस्थान के प्रमुख दुर्गों का टेस्ट, प्रमुख दुर्गों का रहेगा कल टेस्ट, ठीक है। मंजूर है या नहीं है बताओ? राजस्थान के प्रमुख दुर्गों का रहेगा टेस्ट है। कौन कौन टेस्ट देने के लिए तैयार है सबसे पहले तो ये बता दो। और अब तक अगर आपने हमारा जो के जी एस एप्लीकेशन पर एप्लीकेशन और के जी एस एप्लीकेशन है, और इस के जी एस एप्लीकेशन के अंदर अपना एक कोर्स आ चुका है, और कोर्स कौन सा है? ये कोर्स अपना है राजस्थान का। और कौन सा? तो सबसे पहले आगाज कर रहे हैं हम राजस्थान सी ई टी से। किससे आगाज कर रहे हैं? राजस्थान सी ई टी से आगाज कर रहे हैं। कोर्स की फीस क्या है? वो फीस रखिए दो सौ निन्यानवे रुपए मात्र, है ना, दो सौ निन्यानवे रुपए मात्र, तीन सौ रुपए समझ लो, तीन सौ रुपए के अंदर आपके कोर्स है। तो आपको जैनेन्द्रा कुमार, वाह क्या बात है। तो आप ये कोर्स जिस जिसने खरीद लिया वो तो नहीं, और नहीं खरीदा वो भी जल्दी से खरीद लेना, क्योंकि फिर देखो वहां बैच के अंदर ज्यादा क्लासें होगी ना, क्योंकि दो क्लास तो वहां पे भी रहेगी हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर की, तो यूट्यूब पे फिर एक ही क्लास रहेगी, फिर दो क्लास नहीं ले पाएंगे, फिर दो क्लास नहीं लेंगे। आर जे इक्कीस नागौरी लो एन हाथ जोड़बा काम कौन चले भाई, एन जार ई के महीने जार कोर्स लेनो पड़ी जदी काम बनी, ऐसे बोलते ना नागौर वालों। ले लिया सर मैंने भी, वाह शुभम जी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो नागौर वाला आर जे इक्कीस के एम कई लिखी है भाई, किलोमीटर, तो घना किलोमीटर कोनी नागौर जोधपुर। सर जी प्लीज हमने ले लिया है बट आप क्लास ग्यारह बजे के बाद करवाना, हमारी क्लास होती है प्लीज सर जी। आकांक्षा जी कौन सी क्लास होती है बता दो हमको। <laughs> ठीक है ग्यारह बजे के बाद लेंगे। और गर्मी कितनी पड़े छोरियां तावड़ा महीने, खुद ही मारो ना हाथा ते मनी मार, खुद ही मारो मनी मारो हाथा ते, ले लेंगे चलो ग्यारह बजे के बाद मिलेंगे ठीक है। सर थोड़ा बता देते कि कौन से कौन से किले पूछोगे तो थोड़ा पढ़ के आऊं। अननोन मैं सिर्फ एक ही शब्द बता रहा हूं, उसके अंदर सब कुछ बता दूंगा। मैं आपको राजस्थान से बाहर एक भी किला नहीं पूछूंगा, कसम खाता हूं, भगवान की कसम, बस विद्या माता की कसम, तेरी कसम, राजस्थान से बाहर एक भी किला नहीं पूछूंगा, मैं सिर्फ राजस्थान का किला पूछूंगा। ले पढ़ ले, मैं सिर्फ और सिर्फ कौन से किले पूछूंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ राजस्थान के किले ही तुमसे पूछूंगा, इसके अलावा एक भी किला नहीं पूछूंगा। कर ले तैयारी, ये ले पेपर लीक, पूरा पेपर लीक। तुम भी क्या सोचोगे किस दिलदार से पाला पड़ा है, है ना। ठीक है ठीक है ठीक है आकांक्षा, ठीक है आकांक्षा, ये ये पेपर लीक। वहां अंकित आ रहे हैं फिर हम गेहूं लेने के लिए, ठीक है। सर रुला दिया आपने तो। अब रुलाना भी दो तरह का होता है अपने मारवाड़ी में, एक तो कह रहे रुलाई दियो, एक तो होता है रुला दिया, हाँ गए काम से, और एक होता है रुला दिया आंखों से। तो कौन से वाला रुला दिया? और ये रुलाई दियो काटा रुलाई दिया, एक तो वो है रुलाई दिया, करम फूट का रुलाई दिया, वो वाला रुला दिया या आंखों वाला रुला दिया, कौन सा रुला दिया? हाँ वेरी गुड, कविता कह रही हम भी राजस्थान के अलावा कोई जवाब नहीं देंगे। सर हम तैयार है टेस्ट लेने के लिए। चलो तुम तैयार हो तो हम भी तैयार है टेस्ट लेने के लिए। हमने तो आज पूरा पेपर भी सेट कर दिया और प्रिंट भी होकर हमारे पास में पी डी एफ आ गया है, ठीक है, इसलिए हम भी छाती ठोक कर करें कल टेस्ट होगा होगा होगा, ठीक है। <laughs> अच्छा कोई रोस्ट नहीं कर रहा है भाई, तू होस्ट है आज तो, क्योंकि तू अजमेर हम आए ना तो आज तो तू हमारा होस्ट है, तेरे को कौन रोस्ट कर सकता है। तो आज आप हमारे होस्ट हो, हम आपके गेस्ट है। पीवाईक्यू लेकर आना बिल्कुल शुभम, जितने भी जितने भी प्रश्न आपके आएंगे वो सारे के सारे कौन से आएंगे, वो सारे के सारे पीवाईक्यू आएंगे। मैं आपको बता दूंगा कि ये प्रश्न किस एग्जाम के अंदर पूछा गया है, आप नेट पे जाकर उसका पेपर भी देख लेना, ठीक है, पेपर भी देख लेना। जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो पीवाईक्यू आएंगे, ठीक है प्यारों। अब दीजिए अनुमति। क्लास पसंद आए तो लाइक वाइक शेयर वेयर भी कर दिया करो, अपने साथियों को भी और जोड़ दिया करो ताकि अपना परिवार बड़ा हो। हालांकि अपने परिवार के अंदर कोई कमी नहीं है, कोई कमी नहीं है। राजस्थान का सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल अगर किसी के पास में तो खान सर के पास में है, लेकिन राजस्थान माते आवा मोरियो नाच कूदन पगा हम देखे जन लाजा मरे, हैं, पर राजस्थान के सामने आते तो कोई कहते ओ हो, हम बड़े चाव से कहते हैं राजस्थान स्टार्ट कर दिया खान सर ने। तो हमारे जो साथी अलग अलग कोचिंगों के अंदर पढ़ा है वो बोले बता तो राजस्थान वाला चैनल, तो थोड़ा संकोच सा होता है। मैंने कहा यार अभी तो नहीं देखना, थोड़े दिन बाद देखना, तू थोड़े दिन बाद देखना। अब यूं संकोच नहीं कि हम पढ़ा ढंग से नहीं रहे, पढ़ा खूब अच्छे से रहे हैं, लेकिन चैनल दिखाते हुए थोड़ा संकोच आता है। हम कई चैनल दिखा हुए हैं हम दो ढाई हजार महीने, तो यारों थोड़ा ये काम भी, इस पे भी ध्यान दो, ठीक है। तो दीजिए अनुमति, लेते हैं विदा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।